नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। जनवरी nd वीक यानी जनवरी के दूसरे सप्ताह की करंट अफेयर को कवर करेंगे दोस्तों यहाँ से। इससे पहले हमने जनवरी के पहले सप्ताह की करंट अफेयर डाल दी है जिसमें हमने सत्तर क्वेश्चन कवर किए थे। तो आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इसी प्लेलिस्ट में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जा कर के देख सकते हैं। तो आज देखेंगे दोस्तों सात जनवरी से चौदह जनवरी तक की करंट अफेयर को। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन शामिल किए हैं दोस्तों हमने इसमें। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि हम Weekly Current Affairs को लेकर के चल रहे हैं। आपको पता है कि टाइम की कमी के चलते हम पर डे के हिसाब से नहीं दे पाते हैं आपको करंट, लेकिन पर डे के हिसाब से जो करंट देते हैं हम वीकली दे देते हैं क्योंकि सात जनवरी आठ जनवरी इस तरह से हम इसको कवर करते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सात जनवरी की करंट अफेयर को। क्वेश्चन पहला है, पुरुषों के टेस्ट क्रिकेट में कौन अंपायरिंग करने वाली महिला अंपायर बन गई हैं जो चौथे अंपायर की भूमिका निभा रही हैं? तो ये बन गई है दोस्तों क्लियर पोलोसाक, है ना। ये ऑस्ट्रेलिया की मूल निवासी और चौथे अंपायर के रूप में अपनी भूमिका अदा करेंगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन के कोलंबिया सर्किट के जिला कोर्ट में जज मॉरिक गॉरलैंड को किस नए पद पर नियुक्त किया गया है? तो इन्हें किया गया है दोस्तों जज अटार्नी जनरल के पद पर। चलिए अगला देखते हैं। क्वेश्चन थर्ड है, कोरोना के मद्देनजर इस माह होने वाले ग्रेमी अवार्ड 2021 को कब कराया जाएगा? तो इनको पोस्टपोन करके कराया जाएगा दोस्तों मार्च 2021 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार कीजिएगा, आप नोट डाउन कीजिएगा। क्वेश्चन फोर है, भारत एवं इजराइल के इजराइल ने मध्यम रेंज की किस मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो इसका किया है दोस्तों M R S A M रक्षा प्रणाली का। इस मिसाइल के बारे में बात कर लेते हैं। इस मिसाइल का जो परीक्षण किया गया है दोस्तों वो उड़ीसा के चांदीपुर से किया गया है। अगर हम देखें कि इसकी मारक क्षमता कितनी है तो 70 किलोमीटर के दायरे में अगर कोई भी चीज़ यानी कि जैसे कि लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर, ड्रोन वगैरह इसके दायरे में आते हैं तो इनको ये मार के गिरा सकती है। सतह से हवा में मार करने वाली ये मिसाइल है। खास बात यह है दोस्तों ये 360 डिग्री एंगल पे घूम सकती है, तो ध्यान रखना दोस्तों इसको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फाइव है, भारत ने अमेरिका से कौन सी ग्यारह तोपें खरीदने के लिए अड़तीस सौ करोड़ रुपए का सौदा किया है? तो ये किया है दोस्तों एक सौ सत्ताईस M M M medium calibre तोपें, है ना। ये किसके साथ सौदा किया गया? अमेरिका के साथ सौदा किया है भारत सरकार ने। ध्यान रखना ये भी क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सिक्स है, पाकिस्तान को टू जीरो से टेस्ट सीरीज हराने के बाद कौन से टीम पहली बार आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंच गई है? तो ये पहुंच गई है दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन सेवन।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किस कॉरिडोर का उद्घाटन करेंगे? यानी कि सात जनवरी को किस कॉरिडोर का उद्घाटन किया था? तो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर का उद्घाटन किया था नरेंद्र मोदी जी ने। क्वेश्चन एट देखते हैं, किसे दूसरी बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया? तो ये किया गया दोस्तों नैन्सी पेलोसी को। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, आंध्र प्रदेश राज्य के हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये किया गया दोस्तों अरूप कुमार गोस्वामी को। देखिए सभी क्वेश्चन हमने वही उठाए हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको सात दिन की Current Affairs एक साथ दे रहे हैं, यानी कि लगभग लगभग सत्तर क्वेश्चन कवर करने की कोशिश हम यहाँ से करेंगे। तो सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को ध्यान से रखिए। आप इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। हमारे टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर लीजिए अभी। चलिए देखते हैं आठ जनवरी की Current Affairs को दोस्तों। तो यहाँ से कवर करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को। पहला क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग की ओर से जारी की जाने वाली अरबपतियों की सूची में कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? तो ये बन गए हैं दोस्तों एलॉन मस्क। किसको पछाड़ के? जेफ बेजोस को पछाड़ के। यानी जेफ बेजोस कौन थे? जो अमेजन के संस्थापक थे वो पहले पहले नंबर पे थे, अब पहले नंबर पे एलॉन मस्क। इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा, इस जैसा क्वेश्चन आपको नीचे भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों एलॉन मस्क के बारे में आपको दो तीन फैक्ट याद रखने चाहिए। मूल निवासी जो है दक्षिणी अफ्रीका के मूल निवासी, लेकिन फिलहाल में जो अमेरिका के रहने वाले हैं। इनकी कंपनी की बात करें तो टेस्ला इनकी कंपनी है, टेस्ला के सीईओ हैं ये, और स्पेस एक्स इनकी एक कंपनी जो आंतरिक विभाग में सबसे ज़्यादा काम करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन सेकंड है, भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के तीन अहम कमेटियों की 2022 में अध्यक्षता करेगा, उनका नाम क्या है? तो तालिबान सेक्शन कमेटी की करेगा, काउंटर टेररिज्म कमेटी और लीबिया सेक्शन कमेटी की भी करेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन थर्ड है, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के विशेष सचिव एस एम अली ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण किस सरकार के अधीन आने वाले सभी मेडिकल कॉलेज खोलने के निर्देश दिया है? तो ये किया है दोस्तों दिल्ली सरकार ने। क्वेश्चन फोर देखते हैं, केंद्र सरकार ने लद्दाख में सिंधु नदी पर 144 मेगावाट की कितनी परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की है, है ना? तो की है दोस्तों आठ जल विद्युत परियोजनाओं की। चलिए क्वेश्चन देखते हैं फाइव, मशहूर फैशन डिजाइनर एवं भारतीय साड़ी को आधुनिक रूप देने के लिए जाने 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 वाले मशहूर डिजाइनर का 79 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो इनका नाम है दोस्तों सत्या पॉल। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 में जीडीपी की विकास दर कितने प्रतिशत रहे तो प्रतिशत का फिलहाल तो माइनस में है। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, 6 जनवरी को भारतीय मानक ब्यूरो ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो ये मनाया दोस्तों चौहत्तरवां संस्थापना स्थापना दिवस।
क्वेश्चन एट है, हेमा कोहली ने किस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है? तो तेलंगाना है ना, तेलंगाना राज्य, वहाँ की ये चीफ जस्टिस बनी है। चलिए तेलंगाना के बारे में कुछ फैक्टों को समझ लेते हैं दोस्तों। तो तेलंगाना के बारे में दोस्तों सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये हैदराबाद सॉरी आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था दो जून दो हज़ार चौदह को, है ना, आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था ये दो जून दो हज़ार चौदह को। अगर हम बात करें दोस्तों कि हैदराबाद यानी कि जो तेलंगाना है उसकी राजभाषा क्या है ना, तो इसमें जो बोली जाती है तेलुगु और उर्दू बोली जाती है। सरकार की बात करें दोस्तों यहाँ के तो मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव हैं यहाँ के मुख्यमंत्री। अगर उच्च न्यायालय की बात करें तो हैदराबाद उच्च न्यायालय है यहाँ का, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट दोस्तों आपको यहाँ से याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नाइन है, मणिपुर राज्य ने ग्राहकों को पेंशन से जुड़ी जानकारी देने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो ये किया है दोस्तों एम पेंशन ऐप को लॉन्च किया गया है। चलिए नौ जनवरी की मुख्य करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं यहाँ से। क्वेश्चन फर्स्ट है, अमेरिका की नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने किस भारतीय मूल की महिला को अपना प्रेस सचिव नियुक्त किया है? तो ये किया है दोस्तों सबरीना सिंह के लिए। क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, गुजरात के चार बार गुजरात के चार बार पूर्व मुख्यमंत्री वो कांग्रेस के दिग्गज नेता का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो इनका नाम था दोस्तों माधव सिंह सोलंकी। चलिए क्वेश्चन थर्ड को देखते हैं, श्रीलंका के किस उनतीस वर्षीय बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया? तो ये ले लिया दोस्तों सिहान जयसूर्या ने। क्वेश्चन फोर को देखते हैं, बैडमिंटन विश्व महासंघ ने कितने इंडोनेशियाई बैडमिंटन खिलाड़ियों पर मैच फिक्सिंग, मैच में हेराफेरी और सट्टेबाजी में लिप्त होने के कारण आजीवन प्रतिबंधित कर दिया है, यानी कि प्रतिबंध लगा दिया है। तो दोस्तों ये तीन खिलाड़ियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है ना, एवं पांच अन्य खिलाड़ियों पर छह से बारह साल तक का प्रतिबंध लगा हुआ है। चलिए क्वेश्चन फाइव देखते हैं, सी I S F ने अट्ठाईसवें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो सुबोध कुमार जायसवाल को नियुक्त किया है दोस्तों। ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, ब्रिटेन ने वाणिज्यिक मंत्री आलोक शर्मा को किस वर्ष सम्मेलन का पूर्णकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया? तो कॉर्प 26 सम्मेलन का पूर्णकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन देखते हैं सेवन, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन जो बाइडन ने किन दो भारतवंशियों को व्हाइट हाउस की राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के लिए नामित किया है? तो सुमोना गुहा तथा तरुण छाबड़ा के लिए किया गया है दोस्तों। क्वेश्चन एट देखते हैं, आज के दिन यानी कि नौ जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो इसे हम मना रहे हैं प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में, है ना। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, कौन सा भारतीय बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में सौ छक्के लगाने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया? तो ये बन गया दोस्तों अपने रोहित शर्मा। चलिए दस जनवरी की करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन पहला है, किस राज्य में भारी बर्फबारी के कारण उसे प्राकृतिक आपदा घोषित कर दिया गया? तो ये जम्मू कश्मीर में बहुत तेजी से बर्फबारी हो रही है, तो इसलिए इसे प्राकृतिक आपदा घोषित किया गया है। चलिए क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, पाकिस्तान के किस मशहूर शायर का निधन हो गया है? तो ये हो गया दोस्तों नसीर तुराबी का।
चलिए क्वेश्चन थर्ड देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस रहेंगे आपकी परीक्षा में, तो ध्यान से देखिएगा। तो क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कार्यालय ने गणतंत्र दिवस पर किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आने का न्योता दिया है? तो ये दिया है दोस्तों सूरीनाम के जो राष्ट्रपति हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये भारतीय मूल के एक निवासी हैं दोस्तों, है ना। वैसे ये अभी बन बस गए हैं सूरीनाम में जाकर के, और सूरीनाम के अभी राष्ट्रपति। देखिए सूरीनाम एक देश है जो कि दक्षिणी अमेरिका का, दक्षिणी अमेरिका का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा संप्रभु देश है, है ना। अगर हम बात करें दोस्तों तो ये एक इकलौता ऐसा देश है जो डच भाषी है। यहाँ पे कौन सी भाषा बोली जाती है? डच भाषा बोली जाती है ना। अगर हम बात करें कि इसकी राजधानी क्या है तो इसकी राजधानी हो जाएगी दोस्तों पारामारिबो। क्या हो जाएगी? पारामारिबो। तो क्लियर हो गया। यहाँ की जो आय है लोगों की वो आय थोड़ी सी कम है, यानी कि दो डॉलर से भी कम पर व्यक्ति आय यहाँ की आंकी जाती है। तो थोड़ा सा एक तरीके से कह सकते हो आप थोड़ा गरीब देश है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ, भारत सरकार ने किन लोगों को भारतीय प्रवासी सम्मान प्रदान किया? तो ये किया है दोस्तों मुकेश आघी, अरविंद पुखान, नीलू गुप्ता, डॉक्टर सुधाकर के लिए। चलिए क्वेश्चन फाइव को देखते हैं। अमेरिका ने किस देश से आपसी संपर्क बहाली के सभी प्रतिबंध हटा लिए? तो ये हटा लिए हैं ताइवान के साथ। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, आज किस संस्थान का सैंतालीसवां दीक्षांत समारोह को आयोजन किया जाएगा जिसमें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन मौजूद रहेंगे? तो ये किया जाएगा दोस्तों अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान आयुर्वेद विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स का। चलिए क्वेश्चन सेवन देखते हैं, देश में आज भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की कौन सी भी पुण्यतिथि मनाई जा रही है? तो ये पचपन भी मनाई गई थी दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पे आपने काफ़ी गहमा गहमी सुनी होगी, न्यूज में काफ़ी चल रहा है ये, है ना, व्हाट्सएप और सिग्नल। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, कौन सा ऐप व्हाट्सएप मैसेजिंग ऐप को पीछे छोड़कर भारत का सबसे ज़्यादा डाउनलोड किया जाने वाला यानी टॉप फ्री ऐप बन गया? तो ये अब दोस्तों सिग्नल है, है ना, जैसा बिल्कुल जस्ट लाइक व्हाट्सएप ही है ये, दूसरा एक तरीके से कह सकते हो। चलिए क्वेश्चन टेन देखते हैं, दस जनवरी को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो ये मनाया गया दोस्तों विश्व हिंदी दिवस के रूप में। चलिए क्वेश्चन ग्यारह जनवरी की करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन पहला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किस समारोह के कार्यक्रम को संबोधित करेंगे? तो राष्ट्रीय युवा संसद समारोह को संबोधित किया था। क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, बर्ड फ्लू को लेकर किस राज्य ने पड़ोसी राज्यों से पोल्ट्री के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया? आपको का पता होगा दोस्तों बर्ड फ्लू पर काफ़ी चर्चाएं चल रही हैं, बर्ड फ्लू बहुत तेजी से फैल भी रहा है जो पक्षी होते हैं, खास करके मुर्गियों में, है ना। तो ये गोवा ने लगा दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन अभी आपने पढ़ा था एलोन मस्क वाला, अब इस क्वेश्चन को समझिए। फोर्ब्स मैगजीन, देखिए ये फोर्ब्स मैगजीन का सर्वे है, वो ब्लूमबर्ग का था, ठीक है। फोर्ब्स मैगजीन की ओर से जारी ताजा रैंकिंग में कौन फिर से एलन मस्क को पछाड़कर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए? यानी कि कुछ दिन के लिए एलोन मस्क आए थे, फिर जैसे जेफ बेजोस आ गए, है ना।
तो ये सीधी बात है, जेफ बेजोस अमेजन के फाउंडर हैं ये। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो ये कर दिया है दोस्तों महाराष्ट्र स्थित, महाराष्ट्र में जो स्थित है बसंत दादा नागरी सहकारी बैंक का। क्वेश्चन फाइव देखते हैं, स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने फुटबॉल इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल करने के मामले में किस पूर्व खिलाड़ी की बराबरी कर ली है? तो ये कर ली है दोस्तों जोसेफ विकान की, है ना, सात सौ उनसठ गोल थे इनके। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति सी आई ए सी आई ए का ये किया है दोस्तों विलियम बर्न्स को। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, भारतीय नौसेना आज से किस दो पक्षीय अभ्यास सत्र में भाग ले रही है? तो ये ले रही है दोस्तों सी विजिल 21 में। क्वेश्चन एट देखते हैं, किस महापुरुष की जयंती के उपलक्ष्य पर देश भर में प्रतिवर्ष आज के दिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो स्वामी विवेकानंद की को हम जो मनाते हैं युवा दिवस के रूप में मनाते हैं इनके बर्थडे को। तो इनकी कौन सी, स्वामी विवेकानंद की कौन सी जयंती है दोस्तों? ये एक सौ अट्ठावनवीं जयंती है। चलिए क्वेश्चन नाइन देखते हैं, bureau of police research and development की रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में देश भर में पुलिस बल में कितने प्रतिशत महिला? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ से इस तरह का क्वेश्चन जरूर बन जाता है परीक्षा में। टेन पॉइंट जीरो थ्री परसेंट महिलाओं की भागीदारी है पुलिस बल में। चलिए बारह जनवरी की करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं दोस्तों फटाफट से। क्वेश्चन पहला है, भारतीय रक्षा सचिव अजय कुमार और वियतनाम के उप रक्षा मंत्री गुएन ची विन के बीच हुए वर्चुअल बैठक में किस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने की सहमति जताई गई है? तो सैन्य सहयोग पर बात हुई थी। क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, देश की पहली एयर टैक्सी सेवा कल से किन शहरों के बीच शुरू होने जा रही है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, है ना, यानी कि एक टैक्सी सेवा की तरह प्लेन से आपको जाने को मिलेगा एक शहर से दूसरे शहर। किराए की लिस्ट दी हुई है, आप चाहें तो देख सकते हैं। हिसार से चंडीगढ़ के बीच में ये शुरू हुआ है, है ना। शेड्यूल दिया हुआ है कि कहाँ से कहाँ तक ये चलेगी। हिसार से चंडीगढ़, हिसार से धर्मशाला, हिसार से देहरादून, कितना किराया रहेगा वो आप देख सकते हैं। तो इसका आप अगर लुत्फ उठाना चाहते हैं तो बिल्कुल संपर्क कीजिएगा। क्वेश्चन थर्ड देखते हैं, रिजर्व बैंक ने ने जमा राशि पर ब्याज दर संबंधी उसके निर्देशों के कुछ प्रावधानों का उल्लंघन करने पर किस बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया? तो ये लगा दिया है दोस्तों डॉयचे बैंक एजी पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्थ, नए कृषि कानूनों पर गतिरोध दूर करने के लिए किस कोर्ट ने अगले आदेश तक कानूनों को लागू करने पर रोक लगा दी है? तो ये सुप्रीम कोर्ट ने लगा दी है। कृषि बिल पर बहुत ज़्यादा गहमा गहमी चल रही है इस टाइम, आप देख भी रहे होंगे ना, धरना वगैरह दिए हुए हैं किसान। फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, डोनाल्ड ट्रंप के नेतृत्व वाले अमेरिकी प्रशासन ने किस देश को आतंकवाद प्रायोजित देशों की सूची में शामिल कर दिया? तो क्यूबा को कर दिया। जिसकी क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हो रही टेस्ट सीरीज के अंतिम मैच से कौन सा एक और खिलाड़ी कौन सा एक और खिलाड़ी चोट के कारण बाहर हो गया है? कौन सा एक और खिलाड़ी है ये, है ना? तो ये हो गया दोस्तों जसप्रीत बुमराह।
चलिए क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों सेवन, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग ने किससे निर्मित पेंट बनाकर बाजार में उपलब्ध कराने की घोषणा की है? तो गाय के गोबर से बनाया गया है दोस्तों ये पेंट, है ना। चलिए क्वेश्चन नाइन, घरेलू rating agency brick work rating ने 2021-22 सत्र में जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये लगाया है ग्यारह प्रतिशत। चलिए क्वेश्चन टेन देखते हैं। ओमान देश के संविधान में अहम संशोधनों के साथ पहली बार किसकी नियुक्ति का ऐलान किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों क्राउन प्रिंस का। चलिए तेरह दिसंबर की करंट अफेयर को फटाफट से करते हैं दोस्तों डिस्कस। क्वेश्चन फर्स्ट है, online education centre online education sector की कंपनी बायजू ने किस कंपनी के अधिग्रहण के लिए तिहत्तर सौ करोड़ रुपए की डील की है? तो ये की है दोस्तों आकाश एजुकेशन सर्विस की। क्वेश्चन टेन देखते हैं, गुजरात कैडर के किस रिटायर रिटायर्ड आईएएस आज बीजेपी में शामिल होंगे जिन्होंने हाल ही में बीआरएस लिया है? तो ये है दोस्तों अरविंद शर्मा। बीआरएस का मतलब होता है दोस्तों, इसका मतलब होता है वॉलेंट्री रिटायरमेंट स्कीम, है ना। तो बीआरएस ध्यान रखना, ये अरविंद शर्मा ने किया है ऐसा। क्वेश्चन थर्ड देखते हैं, आज देश भर के अलग अलग भागों में कौन सा त्यौहार मनाया जा रहा है? तो दोस्तों मकर संक्रांति, पोंगल और बिहू मनाया जा रहा है। क्वेश्चन फोर देखते हैं, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली सीसीएस ने बुधवार को भारतीय वायुसेना के बेड़े के तिरासी अतिरिक्त स्वदेशी एडवांस तेजस जेट के लिए कितने करोड़ रुपए के साथ बड़े स्वदेशी रक्षा खरीद सौदे को मंजूरी प्रदान की है? तो ये की है दोस्तों लगभग अड़तालीस हजार करोड़ रुपए की। चलिए क्वेश्चन देखते हैं फाइव, बेलारूस की किस खिलाड़ी ने Abu Dhabi open tennis tournament में लगातार तीसरा टाइटल जीत लिया है और वे अब टेनिस में विश्व रैंकिंग में तीसरे स्थान पर पहुंच गई? तो दोस्तों ये हैं आर्यना साबालेंका। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, किस राज्य सरकार ने राज्य के सभी लोगों को कोरोना वैक्सीन मुफ्त मुहैया कराने की घोषणा की है? तो ये दिल्ली सरकार ने की है। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर किसके परमानेंट बैन लगा दिया? डोनाल्ड ट्रंप ने किस पर परमानेंट बैन लगा दिया है? तो ये दोस्तों स्नैपचैट पर लगा दिया गया है। क्वेश्चन एट देखते हैं, गुजरात सरकार ने किस नई नीति को लागू करने की घोषणा की है? तो ये की है नई पर्यटन नीति लागू करने की। चलिए क्वेश्चन नाइन देखते हैं, भारत की ओर से पुर्तगाल में किसको राजदूत नियुक्त किया गया? तो ये मनीष चौहान को नियुक्त किया गया है दोस्तों। चौदह जनवरी की करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं जो कि हमारा लास्ट है आज का। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट है, टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के मुताबिक 2020 में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर कौन सा रहा है ना? तो ये रहा था दोस्तों मॉस्को पहले नंबर पर रहा था और मुंबई दूसरे नंबर पर रहा था, जो कि हमारे भारतीय राज्य। चलिए अगला देखते हैं सेकंड, अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप प्रशासन ने चीन की किन कंपनियों को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने चीन की किन कंपनियों को कर दिया? तो शाओमी को कर दिया, सी ओ आर पी को कर दिया, C N O O C को कर दिया है दोस्तों। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, आज के दिन पंद्रह जनवरी को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो भारतीय सेना दिवस रहा था, जैसा कि आप लोग जानते हैं।
क्वेश्चन फोर देखते हैं, एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट ने वर्ल्ड एथलेटिक्स के एंटी डोपिंग नियमों के उल्लंघन के लिए किस Olympic 100 metre hurdles gold medallist धावक को सस्पेंड कर दिया? तो ये कर दिया दोस्तों ब्रियाना मैकलीन के लिए। चलिए फाइव क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल कोरोना वैक्सीन से संबंधित किस ऐप को लॉन्च किया है ना? तो किस ऐप को लॉन्च किया दोस्तों? कोविन ऐप को लॉन्च किया था, C O W I N twenty. चलिए सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। भारत एवं नेपाल के बीच 14 से 16 जनवरी तक किस दो दिवसीय बैठक का आयोजन किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है छठे भारत नेपाल संयुक्त आयोग की बैठक का। चलिए सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। नए कृषि कानूनों पर गतिरोध दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट की ओर से गठित कमेटी से किस सदस्य ने अपना नाम वापस ले लिया है? तो भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष भूपिंदर सिंह मान ने। चलिए एट क्वेश्चन को देखते हैं। भारत की शीर्ष टेनिस खिलाड़ी अंकिता रैना ने दुबई में कैटरीना गोर्गोदजे के साथ मिलकर किस ट्रॉफी को अपने नाम कर लिया है? तो ये कर लिया है दोस्तों अल हबटूर ट्रॉफी को। नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। सत्रह जनवरी को शुरू होने वाले पोलियो टीकाकरण को स्थगित कर अब कब से शुरू करने की घोषणा की गई है? तो ये की गई है दोस्तों इकतीस जनवरी से। क्वेश्चन टेन जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, लैंडलाइन से मोबाइल पर फोन लगाने के लिए आज से आज से नंबर से पहले यानी नंबर डायल करने से पहले किस नंबर को दर्ज करना अनिवार्य होगा? तो शून्य नंबर को दर्ज करना अनिवार्य होगा। तो हमने दोस्तों सेकंड वीक जनवरी की करंट अफेयर को डिस्कस कर लिया है। आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।